Hello Learners, Learn Grammar Through Shorts First of all, let's take articles Articles are used before nouns और ये दो तरह क्यों होते हैं? Indefinite Articles and Definite Articles Indefinite Articles होते हैं A and N और definite article होता है दा A उन singular nouns से पहले लगाते हैं जो consonants से शुरू होते हैं जैसे A boy, A girl, A dog, A cow, A chair, A table, etc और N उन singular nouns से पहले लगाते हैं जो vowels से शुरू होते हैं जैसे N apple, N elephant, N owl, N umbrella, etc यूनिवर्सटी से पहले A आता है क्योंकि ये vowel की sound नहीं दे रहा और hour से पहले N आता है क्योंकि ये vowel की sound दे रहा है दा का यूज definite nouns से पहले होता है जो केवल एक हैं गंगा, यमुना, रामायन, बाइवल, ताजमहल सुपरलेटिव डिग्रीस से पहले भी दा आता है दा बैस्ट, दा होटेस्ट, दा मोस्ट, etc थैंक्स फॉर वाचिंग, प्लीस सब्सक्राइब सांड अफ सो